Welcome, good morning all dear student. If you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. जैसा कि देख रहे हैं आज हम प्रश्नावली 13.1 का अध्ययन कर रहे हैं और ये क्वेश्चन नंबर को देखेंगे कि 12 नंबर क्वेश्चन 11 नंबर तक क्वेश्चन का बना लिया है, उसको नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हैं, प्लेलिस्ट भी बना दिए हैं, वहाँ से भी वीडियो को जाकर देख सकते हैं। और आज की क्लास हम शुरू कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 12 से। कह रहा है कि रेखिक युग रेखीय युग्म में से एक कोण अधिक कोण है तो दूसरा कोण किस प्रकार का होगा। प्यारे बच्चों ध्यान दीजिए, कहा रहा है क्या, रेखीय युग्म में से एक कोण अधिक कोण है तो दूसरा कोण किस प्रकार का होगा। जैसा कि देख रहे हैं प्यारे बच्चों, मैं बता दूं आपको कि रेखीय युग्म होता है। मान लिया आपके पास कहा दिया है यहाँ पर कि आपका रेखीय युग्म कह रहा है, मान लिया इस लाइन को मैंने दे दिया। अब यहाँ से यदि बात करें तो आखिर इसको हम कैसे समझेंगे कि इसमें एक कोण अधिक कोण है, यानी यहाँ से यदि हम लेते हैं तो यहाँ देखिए ये कह रहा है एक कोण अधिक है, तो ये कोण जो है मेरा हो सकता है 110 डिग्री का हो, 90 डिग्री से अधिक है। एक कोण यदि आपका अधिक कोण है तो दूसरा कोण क्या होगा, ये दूसरा कोण देख रहे हैं 90 डिग्री से कम है, तो ये कोण क्या होगा, ये आपका न्यून कोण होगा। तो 12 नंबर क्वेश्चन का जो आपका आंसर होगा दोस्तों, इसका सही आंसर होगा न्यून कोण होगा, यही आपसे कहा जा रहा है, क्योंकि इसमें साफ लिखा है, देख सकते हैं कि रेखीय युग्म में से एक कोण अधिक कोण है तो दूसरा कोण किस प्रकार का होगा, तो न्यून कोण होगा। इस बच्चों इसे जरूर से जरूर याद रखें। अब तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है क्या दो कोण संपूरक होंगे यदि उनमें से दोनों अधिक कोण हो, दोनों समकोण हो या न्यून कोण हो। तो प्यारे बच्चों अधिक कोण तो इसमें से होगा नहीं, न्यून कोण तो होगा नहीं, तो यदि दोनों कोण संपूरक होंगे तो वो आपका समकोण होगा। तो इसके लिए आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर टू आपके लिए प्यारे बच्चों सही आंसर होगा। इसे जरूर से जरूर बच्चों याद रखें। अब देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करा कि क्या दो न्यून कोण सभी एक रेखीय युग्म बना सकते हैं, इसमें हाँ या नहीं करा। लेकिन दोस्तों बता दूं कि दो न्यून कोण यदि है तो वो रेखीय युग्म नहीं बना सकते हैं, तो इसका आंसर क्या लिखेंगे, नहीं, क्योंकि रेखीय युग्म एक कोण अधिक कोण होता है, एक कोण न्यून कोण होता है, तो इसलिए दोनों कोण न्यून कोण नहीं होगा। इसका आंसर क्या लिखेंगे, नहीं। अब यहाँ देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन का रहा है कि निम्नलिखित आकृति में क्या कोण एक और कोण दो का आसन कोण है, कारण लिखिए। तो यहाँ पर ये फिगर दिखाई दे रहा है, तो ये कोण एक हुआ और ये कोण दो हुआ, तो ये कोण एक है और ये कोण दो है, तो ये आपको कह रहा है आसन कोण है कि नहीं है, तो कारण को लिखना है। तो बच्चों इसको लिखेंगे क्या, लिखेंगे हाँ कोण एक और कोण दो आसन कोण है, क्योंकि उनका एक उभयनिष्ठ शीर्ष ओ है और उभयनिष्ठ भुजा ओ बी है, तो यही आपको लिखना है। क्योंकि यदि यहाँ बात करें तो यहाँ देखिए कोण एक और कोण दो ये क्या है, आसन कोण है, और उनका एक उभयनिष्ठ शीर्ष ये जो है इनका और इनका उभयनिष्ठ शीर्ष क्या है, ओ है, तो यही इसमें लिखना होगा। और इसका देखते हैं उभयनिष्ठ भुजा क्या है, ओ बी इसमें है, यहाँ जिसको उभयनिष्ठ भुजा ओ बी कहता है इसमें भी ओ बी है, तो इस तरह से इसका कारण को लिख सकते हैं।
और यहाँ पर देखें अब है खाली जगह को भरने के लिए कहा रहा है, यदि दो कोण पूरक हैं तो उनका माप क्या होगा, ये सभी को भरते हुए चलना है। अब यहाँ देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर सोलह में कि यदि दो कोण पूरक हैं तो उनके मापों का योग कितना होगा। यदि पूरक कोण उसमें से है तो दो कोण कितना का होगा मालूम है, तो दोनों 90 डिग्री का होगा, तो 45 45 करके 90 डिग्री का होगा। तो याद रखिए दो पूरक कोण यदि जोड़ देंगे तो उसका माप 90 डिग्री होगा, तो यहाँ पर 90 डिग्री लिखिए। यहाँ लिखेंगे यदि दो कोण संपूरक हैं तो उनके मापों का योग क्या होगा, तो इसका दो संपूरक कोण यदि है उनके मापों का योग 180 डिग्री होता है, यहाँ पर 180 लिखिए। तीन नंबर में कह रहा है कि रेखीय युग्म बनाने वाला दो कोण को होते हैं, क्या होते हैं, आसन कोण होते हैं। यहाँ पर लिखेंगे आसन, आसन कोण होते हैं। चौथा में देख रहे हैं यदि दो आसन कोण संपूरक हैं तो वो क्या होंगे, तो वो उसका रेखीय युग्म बनाते हैं। तो जैसे आपका देख रहे हैं ये आपका है, तो ये क्या होता है, ये रेखीय युग्म होता है। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, संपूरक हैं तो वो आपका क्या हो जाएगा, रेखिक युग्म। यहाँ लिखेंगे रेखिक युग्म। और यहाँ पाँच में क्वेश्चन की बात करूँ तो यहाँ यदि दो रेखाएं एक दूसरे को एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है तो ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण हमेशा क्या होते हैं, वो हमेशा बराबर होते हैं, इसको लिखेंगे। और यहाँ देख रहे हैं छठा में क्वेश्चन है, यदि दो रेखाएं एक दूसरे को एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है और यदि ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण का एक युग्म न्यून होता है तो ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण का युग्म क्या होगा, तो वो भी बराबर होगा। इस तरह से बच्चों लिखने का प्रयास करेंगे। उम्मीद है बच्चों आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्लास में लेके आएंगे क्वेश्चन नंबर सत्रह, अठारह और उन्नीस का सॉल्यूशन करेंगे। Thank you for watching my video. Please like, share and comment.